हेलो स्टूडेंट आज की इस वीडियो में करेंगे शितिस का पार्ट नमबर दस स्वयम प्रकास द्वारा लिखे जो आपका पार्ट है नेता जी का चस्मा उसमें से सभी इंपोर्टेंट MCQ कुशन जो कि आपके एक्जाम में बन सकते हैं तो वेना किसे टाइम वेष्ट के स्टूरा कर लिते हैं कुशन लगवाई थी तो ये जो नेता जी का चस्मा वाला पार्ट है ये मेंली सुभास चंदर बोष की एक प्रतीमा लगी हुई है जिसपर पूरा का पूरा ये पार्ठ बेस्ट है तो उसी को लेकर ये सारे के सारे जैसे का चस्मी वाले का करेक्टर काफी में है, हालदार साब का करेक्टर में है, लेकिन चौराहे पर जिसमें प्रतीमा लगवाई थी, वो था नगर पालिका का प्रशाशनी अधिकारी. Next Question है, मूर्ती बनाने का कारेक किसको सौपा गया था? तो मूर्ती बनवाया किसने था? तो वो थो था प्रशाशनी अधिकारी, लेकिन मूर्ती बनाने का कारेक किसको सौपा गया था? तो कश्वे के अंदर ही हाई स्कूल में एक ड्राइंग मास्टर था जिसने ये का था कि मैं इस मूर्ती को बना दूँगा तो उसी को ये काम सौपा गया था बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा मोतिलाल जी ने नगर पालिका के बोड को क्या विश्वास दिलाया मोतिलाल जी कौन वही ड्राइंग मास्टर जिनने की मूर्ती बनाया था तो उनने नगर पालिका को क्या विश्वास दिलाया उनने ये विश्वास दिलाया कि मैं नेता जी की मूर्ती को एक महिने में बना दूँगा ठीक है तो आप कसी option हो गया correct नेक्स्ट है नेता जी की मूर्ती किस बर्दी में थी तो नेता जी की जो मूर्ती लगी हुई थी उसमें किस टाइप की बर्दी उन्हें पहनाई गई थी तो उसमें फॉजी की बर्दी पहनाई गई थी next question है हालदार साहब को क्या आदत थी हालदार साहब एक काफी important character है इस वाले part के अंदर तो हालदार साहब की आदत क्या थी कि वहाँ पर उस मतलब वो कस्वे में जाते थे काम करने के लिए तो रास्ते में वो पान वाले के हरुकर पान खाते थे और मूर्ती को देखते थे ठीक है न तो ये उनकी आदत थी फिप का a option हुजएगा correct next से सिनानी ना होते वे भी लोग चस्मे वाले को captain क्यों कहते थे चस्मे वाले को लोग captain कहते थे जबकि वो सोतंदरता सिनानी नहीं थे उसके बाबजूद उन्हें captain क्यों कहा जाता था क्यों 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 उनकी अंदर देश भक्ती को लेकर जो जजवा था उसकी वज़़े से चस्मे वाले को लोग captain बोलते थे next question है हालदार साहब क्या देखकर दुखी हुए थे हालदार साहब जब उन्होंने देखा कि लोग देश भक्तों के प्रती अनादर का भाव रखते हैं तो यह जानकर उन्हें काफे दुख हुआ था तो see option है यहाँ पर correct है next है नेता जी की मूर्ती पर सरकंडे के चस्मे को देखकर क्या उम्मीद जगती है कि नए लोग मतलब कि जो नए पीड़ी है उसमें भी देश भक्ती की उम्मीद जो है अभी भी है ठीक है ना तो आपका B option यहाँ पर हो गया correct next question है वो लंगडा क्या जाएगा फॉज में पागल है पागल यह सब्द किसने कहे हैं तो यह सब्द जो है पानवाले ने बोला था ठीक है ना किसको लेकर किसके लिए बोला था पानवाले मतलब पानवाले ने काप्टन को लेकर बोला था जिसकी चस्मे की दुकान थी ठीक है तो A option यहाँ पर correct हो जाएगा पात्र कौन है तो इस वाले कहानी में देश भक्तों का जिसने अनादर किया है वो वाला कैरेक्टर का आपको नाम बताना है तो वो वाला कैरेक्टर जो कौन है वो है पानवाला ठीक है तो D option यहाँ पर हो गया correct इस पार्ट में पानवाले के चरित्र की प्रमुक विशेस्त का नाम क्या है तो यह question का भी important हो जाता है तो इस वाले part को जिन्होंने लिखा है वो लिखा है स्वयम प्रकास ने ठीक है तो C option हो गया correct नेक्स सुवाश चंदर बोस की प्रतीमा किस वस्तू की बनी हुई थी तो सुवाश चंदर बोस की जो प्रतीमा थी वो संग्भरमर की बनी हुई थी बी ओप्षिन हमारा यहां पर हो गया correct नेक्स कुश्चन है मूर्ती निर्मान में नगरपालिका को देर क्यों लगी मूर्ती निर्मान में नगरपालिका को देर इसलिए लगी थी क्योंकि धन का अभाव हो गया था तो ए ओप्षिन जो है यहां पर correct हो जाएग मूर्थी बने कर तियार हुईु इसकी प्रतिमा उसमें क्या कमी रह गए था ? तो यहाँ पर two option हो गया correct SUBHASANTI BOS की प्रतिमा पर किसने लगा था ? फिर सुवासन की बोस पर चस्मा जो है लगाने का काम कौन करता है कैप्टन चस्मे वाला जो है यह काम को करता है तो C option हो गया correct next question है कैप्टन चस्मे वाले अपने गिने चुने फ्रेमों में से एक फ्रेम नेता जी की मूर्ती को क्यों पहनाता है ठीक है ना मतलब उसके जितने फ्रेम होते हैं उसमें से एक फ्रेम नेता जी की मूर्ती को क्यों पहनाता है क्यों क्योंकि कैप्टन को नेता जी की जो फिल बिना चस्मे वाली मूर्ती बहुत आहत करती थी और वो नेता जी को असली रूप में देखना चाहता था उसको लगता था कि अगर उन पर चस्मा नहीं है न तो ये देश भक्तों का बहुत ही अनादर है तो इस वज़े से ये सारे के सारे कथन सकते है 18 का D option हो जाएगा correct जब उन्होंने ये देखा कि नेता जी की मूर्ती पर काले फ्रेम के सचमुच के चस्मे को उन्होंने देखा तो उनके चेरे पर एक कौतुप भरी मुस्कान फैल गई 19 का C option हो गया correct next है Captain को देखकर हालदार साहब आबाग क्यों रह गए Captain को जहां पर बोला गया है जो चस्मे वाला था उसी को Captain बोला जाता था तो उसको जब देखा तो हालदार साहब जो पूरे आबाग हो गए क्यों क्योंकि Captain जो एक बोड़ा, मरियल और लंगड़ा आदमी था फिर भी उसके अंदर जो देशबक्ती की भाबना थी और उस मूर्ती को लेकर जो चस्मा लगाता था तो इस चीज़ को लेकर उन्हें नहीं पता था कि Captain इस टाइप का इंसान है ठीक है ना तो Captain बोड़ा, मरियल और एक लंगड़ा आदमी था तो इंडी का C option हो गया correct नेक्स्ट है हालदार साहब क्या सुनकर मायूस हो गए थे तो हालदार साहब जो है जब उन्होंने Captain की मिर्ट्यू का समचार सुना तो उसको देखकर वो काफी मायूस हो गए थे ठीक है अब next question है हमारा नेता जी का चस्मा पार्ट किस महान व्यक्ति के बारे में है तो नेता जी का चस्मा जसे मैंने आपको बताया कि यह किमके उपर बेस्ट है यह सुभाज चंद्र बोस के उपर बेस्ट है नेक्स्ट है नेता जी का चस्मा पार्ट में किस बात को उठाया गया है तो इसके अंदर मुद्दा उठाया गया है बिलुप्त होती देश भक्ती की भावना को कि आजकल के जिनरेशन में आजकल के लोगों में देश भक्ती की जो भाबना है वो धीरे धीरे बुलिप्ट होती जा रही है तो इस बात को ही इस मुद्दा को ही उठाये गया है इस वाले चैप्टर के अंदर नेक्स्ट नेता जी ने इस में से कौन सा नारा दिया था तो नेता जी का काफी फेमस नारा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूँगा 24 का यहाँ पर D option हो गया correct नेक्स्ट नेक्स्ट नेता जी की मूर्ती पर कौन सा चस्मा देखा था नेता जी की मूर्ती पर सरकंडे का बना हुआ चस्मा देखा था तो 25 का D option हो गया correct नेक्स्ट है नेता जी की मूर्ती पर सरकंडे का चस्मा किसने लगाया होगा अब जब उसकी डेथ हो जाती है चस्मे वाले की तो उस पर एक दिन हालदार साब देखते हैं कि सरकंडे का चस्मा लगा होगा तो उस पर सरकंडे का चस्मा किसने लगाया होगा किसी बच्चे नहीं लगाया होगा ठीक है 26 का D हो गया हमारा correct नेता जी का चस्मा कहानी किस भाव पर अधारी थे तो ये किस पर अधारी थे देश भक्ती पर अधारी थे नेक्स्ट है पान वाले द्वारा साफ बता दिया गया था वाक्य में कौन सा वाच्ची है इसमें आप आपको इस वाले sentence के अंदर वाच्चे देखना है तो जैसक कि मैंने आपको वाच्चे अल्रेडी पढ़ाया हुआ है तो जो है यही मैंने कीवर्ड बता रखा है कि कैसे हम पकड़ते हैं कि यह कौन सा वाच्चे द्वारा है द्वारा से हमें साफ सा पता चल गया कि कौन से वाच्चे का उधाराने कर्म वाच्चे कब नेक्स दिली चलो का नारा किस ने दिया था तो दिली चलो का जो नारा है ना वो भी सुभास चंद्र वोस नहीं दिया था नेक्स कुशन है नेता जी की मूर्ती पर सरकंडे का लगावा चस्मा क्या उम्मीद जगाता है तो उसस से पहले जो हमारे काव्य खंड है सूर्दास के पद और राम लक्षमिन परसु राम संबाद उसके भी mcq question upload अगर आपने उसे नहीं देखा है तो class 10 Hindi mcq super series में से आप उन सारी वीडियो को देख सकते हैं grammar section की वीडियो भी उसी वाले प्लेलिस में पड़ी हुए तो आप उन वीडियो को अपने एक्जाम से पहले जरूर देखें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें